हेलो गाइज वेलकम टू दी कॉंसेट सॉलूशन एकेडमी फॉर्मूला देखते हैं हम फॉर्स नमबर फॉर्मूला देखो फॉर्मूला का रूल के है एक याद करोगे दूसरा अपने आप याद हो जाएगा ठीक है ना एदम ध्यान से देखो ठीक है एदम बड़ा इजी है है एक याद कर दूसरा याद हो जाएगा क्या है फॉर्मूला टू सैने हे इंटू कॉस बी क्या है टू सैने होगा एक कॉस होगा तो आपको करना क्या है दोनों तरफ सैन लिखना है बस एक बार दोनों angle को जोड दीजे, दोनों angle को घटा दीजे, बीच में plus का sign, ठेकर ना, अगर क्या होगा, cost पहले आगया sign बाद में, तो आपको करते हैं, बीच में खाली minus, क्या करना है, बीच में minus, सब देखो, वैसी उतरे, वैसी उतरे, खाली बीच में minus, क्या बोले भी एक sign होगा, एक cos होगा यहाँ पर 2 होगा लेकिन दोनों का angle क्या होना च्याँ अलग अलग तो क्या लगएगा यहाँ sign और यहाँ sign बीच में plus का sign इसका दोनों angle को जोड़ दीजिए फिर दोनों angle को घठा दीजिए अगर cos पहले आगया, बार में 2 है और cos पहले आगे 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 साइन बार इसी का उल्टा हो गया तो यहाँ पर बीच में पलस तो यहाँ माइनस और यह वाला जैसे यह सब इसी उता जाएगा ठीक है ना आगे चलो 2 cos A into cos B का फर्मूला अगर दोनों cos है और यहाँ 2 है तो दोनों तरफ cos ही रहेगा बस सिंपल है 2 cos A into cos B cos है तो दोनों तरफ cos होगा cos A plus B plus cos A minus B अगर दोनों sin हो गया इसमें थोड़ा सा चेंजिंग है minus वाले को पहले लिखतीजिए plus वाले को बार में लिखतीजिए और यहाँ minus देदीजिए ठीक है तो 2 sin A into sin B का फर्मूला क्या होगा cos A minus B minus cos A plus B ठीक है ना याद हो गया चलो यह याद हो जागा तो यह याद हो जागा तो यह याद हो जागा तो यह याद हो जागा ठीक है ना अगी है सेकेंड नंबर का फर्स देखता है sin C plus sin D क्या फर्मूला sin C plus sin D मतलब दोनों sin ही होगा लेकिन दोनों का angle क्या होगा different होगा तो क्या formula लगा 2 sin c plus d by 2 c plus d by 2 मतलब दोनों angle को जोड़ दीजिया दूसरे divide कीजिये फिर cos लिखिये दोनों angle को minus करके दूसरे divide कर दीजिये बस ठीक है ना आगया जाओ अगर यहाँ plus रहा तो यहाँ sin और यहाँ cos अगर इस यहाँ minus होगा बीच में का होगा minus sin c minus sin d होगा कुछ नहीं करना same formula अप्लाई होगा लेकिन cos पहले और sin बाद में simple अगर दोनों cos होगी है cos c plus cos d आपको करना क्या है 2 cos c plus d by 2 into cos c minus d by 2 याद कैसे रखेंगे दोनों तरफ cos है तो यहाँ भी दोनों तरफ क्या होगा cos होगा अगर cos c minus cos d है अगर cos का minus वाला में होगया तो इसको थोड़ा different है याद रखना होगा पहले minus लेकिन यहाँ दोनों तरफ sin होगा sin c plus d by 2 into sin c minus d by 2 कैसे याद रखेंगे फिर से recall कर देते है अगर sin है दोनों तो sin वाला में rule है एक sin होगा एक cos होगा अगर बीचे minus है तो cos पहले और sin बात में याद हो गया यह है sin c plus d का formula बहुत important है आपके पास इसके basis पर question बनेगा ठीक है ना लोग एक्सरसाइस 15 का c परहेंगे इससे पहले अभी जो हम formula पढ़ा है उस पूरे formula को एक बार recall कर लीचे उस formula से आपके question बनेगा ठीक है ना देखो इधर से first number है sin 150 degree plus sin 150 degree minus x यहाँ कहा है 150 degree plus x यहाँ कांस है 150 degree minus x बराबर cos x प्रूफ करना है तो यहाँ देखो solution first number पहले LHS लिको कहाँ लिखो LHS sin 150 degree plus x plus sin 150 degree minus x देखो कौन सा formula यह वाला formula देखो का दोनों तरफ sign है तो दोनों तरफ sign कौन सा यह वाला बीचे पलस है तो इसका मतलब कौन सा first वाला formula लेगा formula क्या कहता है two sin into cos b मतलब पहले two लिखिए फिर sin लिखिए a a मतलब कौन सा पहले वाला जो एंगल वो फिर cos लिखिए उसका कौन सा angle b b मतलब दूसरा वाला angle यहां से ध्यान से दोखो यह हो गया a और यह क्या हो गया b तो क्या कहता formula two लिखिए उसके बाद sin उसका क्या है a a के जगा कौन सा बहा 150 degree उसके बाद b क्या है x उसके बाद क्या कहता है cos b तो cos b के जगा पर कितना cos x अब यहां two सही है sin 150 का value कितना होता है तो इसको क्या करेंगे हम quadrant पर break करेंगे sin 90 यह पलस कितना हुआ 60 degree तो अब यहां से देख लो sorry 90 है तो function क्या करेगा change करेगा तो sin का change हुआ जाएगा तो क्या बचेगा cos इदर 60 degree पलस की minus तो 90 पलस है कौन quad में second में second में sin क्या होता है positive इसलिए यहां positive होगा इदर है आपके पास cos x 2 सही है cos 60 degree केतना होता है 1 by 2 इदर कौन सा है cos x यह यह कट गया क्या बचा यहां पर cos x यही प्रोड हो गया समझ में आगे चलिए second number है cos x plus cos 120 degree minus x plus cos 120 degree plus x ठीक है न second number तो चलो LHS लिखो cos x plus cos 120 degree minus x plus cos 120 degree plus x तो पहले यहां यह cos x सही है देखो कौन सा formula इसमें apply हो रहा है तो sir यहां पर जो है दोनों तरफ cos है तो दोनों तरफ cos वाला कौन सा यह भी है यह भी है और यह भी है और यह भी है और यह भी है लेकिन धिहान से देखो पहले minus है तो पहले अगर minus है तो कौन सा यहां बीचे minus रहेगा तब यह formula लेकिन यहाँ minus है यहाँ पर angle में लेकिन यहाँ पर कौन सा प्लास इसका मतला यह वाला formula है formula में put करने के लिए question में थोड़ा आगे पीछे कर दिया है आपको फसाने के लिए तक करो का है इसको पहले है इसको बाद में लिख सकते हैं इसको लिख लो आप cos 120 degree plus x इसको बाद में लिख लो cos 120 degree minus x यहाँ आपके पास cos x सही है कौम सा formula अब यह third number formula लग जाएगा क्या कहता है formula 2 cos a a कितना हो गया 120 यह भी कितना हो गया x यहाँ पर cos 120 degree उसके बाद क्या लिखेंगे हम cos x cos सही है 2b ठीक है cos 120 क्या लिखेंगे 90 अब पलस कौन सा 30 degree लिखेंगे इधर से आपके पास cos x हो गया cos x अपने जगा सही है 2b सही है यहाँ निखाओ cos है यहाँ 90 यहाँ 90 यह फंक्शन क्या करेगा चेंज करेगा तो 30 degree पलस की माइनस तो cos 90 पलस है कौन कोर्ड में second में second में cos क्या होता है negative यहाँ negative इधर cos x यहाँ finally cos x सही है यह वाला plus minus मिलके minus 2 इधर 30 degree 1 by 2 इधर कितना हो गया cos x यह यह कट गया क्या बचा आपके पास cos x और minus cos x दोनों कट के हो गया 0 यह हो गया आपके पास proved समझ में आ गया तो formula याद रहेगा तो question बड़ा easy भी वह थर्ड नंबर है sin x minus pi बट्टा 6 plus cos x minus pi बट्टा 3 इसको स्टू प्रूफ करना है root 3 sin x कितना यहाँ पर देखो कि कोई formula apply होगा देखो formula क्या कहता है इधर sin इधर sin यह यहाँ तरफ same function होना चाहिए ठीक है लेकिन यहाँ देखो यहाँ sign होगा यहाँ cos होगा इसका मतले इस चालों में से कोई formula नहीं लेगा लेकिन हम पीछे जो पढ़ गया है कौन सा sin a minus b इसको क्या हम हम पहले lhs लेख लिए क्या लेख लिए lhs इसको हम a इसको कौन सा b तो sin a minus b लगा सकते हैं और यहाँ भी इसको a माल लो इसको cos a minus b पर तोड़ सकते है रहा यहाँ लेकिए sin a minus b का क्या formula sin a to sin x उसके बाद क्या cos b तो cos b के जगा पर कितना वहा 5 बटा 6 minus फिर क्या cos a तो a क जगा कौन सा वह x फिर कितना sin b तो sin pi बटा 6 पलस cos a minus b का क्या formula होता है cos a into cos b तो cos a into कितना वहा cos b पाद थी है और यहाँ पर minus है तो cos पला में क्या होता है उल्टा होता है plus तो minus minus तो plus अब है sin a into sin b तो sin x यहाँ कितना हो जाएगा sin x ना इन्टू कितना वह sin b तो sin e जहाँ है cos 30 degree cos 30 degree कितना होता है root 3 by 2 ठीक है ना minus cos x अपने लगा सही है sin 30 degree sin 30 degree कितना होता 1 by 2 इधर cos x है उसके अदा आगया इधर cos कितना 60 degree cos 60 degree कितना होता है मतब पाइब बट्टा 3 होता है cos 60 degree cos 60 degree कितना होता है 1 by 2 पलस इधर से sin x तो सही है उसके आज होता है sin 60 degree sin 60 degree कितना होता है root 3 by 2 हो गया अब देखो ये minus वाला और ये plus वाला कट गया अब देखो ये वाला और ये वाला दोनों same है तो दोनों add हो जाएगा तो हम क्या लिखेंगे 2 उसके बाद root 3 by 2 i in 2 कितना होता sin x ये ये कट गया क्या बचा root 3 i in 2 कितना sin x ये ही proved हो गया आपके पास तो third number आपका complete ठीक है हम आते हैं 4 number में किस में आते हैं 4 number में देखो 4 number 4 number का lhs क्या कहता है tan pi बच्टा 4 अब पलस x कहा tan pi बच्टा 4 पलस x तो ये हो गया कौन्स है tan a plus b तो देखो tan a plus b इसको मानो a आ इसको क्या मानो b तो tan a plus b के लिए क्या formula पढ़ाई थे tan a plus tan b क्या होगा इधर से tan a तो a के जगा पर pi बच्टा 4 इधर क्या हो जागा tan b तो tan b के जगा पर कितना हो जागा x upon 1 minus tan a into tan b तो tan pi बच्टा 4 into कितना है tan x tan pi बच्टा 4 कितना होता है 1 इधर क्या लिखेंगे tan x तो इधर से 1 minus 1 into कितना इधर tan x तो वो इधर 1 पलस 10x हो गया नीचे में कितना हो जागा 1-10x यही प्रूफ करना था यह कौन सा हो गया आपके पास 4 नमबर ठीक है ना आजाओ कौन सा हम 5th नमबर में चलते हैं इसमें चलते हैं 5th नमबर में इसको रब कर देते हैं आजाओ फिर से 5th नमबर है 5th नमबर का LHS लिखिए 10 5 बट 4-x कौन सा फर्मूला 10 A-B का फर्मूला इधर क्या होता है फर्मूला 10 A-B का क्या फर्मूला होता है देखो यहां फर्मूला लिख ले है 10 A-10 B अपोन 1 पलस कितना इधर से 10 A into 10 B यही होता है फर्मूला अब काउन सा यह हो गए आपका A और X क्या हो गए आपके पास B यह है X तो इधर क्या लिखेंगे 10 5 बट 4-10 B B के जगा X अपोन 1 पलस 10 A तो इधर कितना हो जागा 10 5 बट 4 इंटू कितना इधर 10 X 10 5 बट 4 1 माइनस इधर कितना इधर 10 X अपोन 1 पलस 10 5 बट 4 1 आएंटू कितना इधर 10 X तो 1 माइनस इधर से हो जाएगा 10 X अपोन 1 पलस कितना हो जाएगा 10 X यही प्रूफ करना ता हो गया बड़ा सिम्पल है तो आपके पास exercise में जैसे से आगे बरेंगे तो पीछे वाला फॉर्मूला भी काम देगा, ठीक है नहीं, तब पीछे वाला फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, छोलोगो, 6 का first number question है, sin 10x plus sin 6 है, इस सबका value निकालना है, देखो, तो सबसे पहले इस चारो फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, sin c plus sin d है, इसका मत को जोड़ दो, नीचे में divide कर दो, फिर दोनों को घटा दो, नीचे में divide कर दो, बाहर में 2 होगा, तो यह हम अभी हम recall करवाया है, formula तो देखो, first number है, solution, देखो, first number, sin 10x, आप पलस कौन सा, इदर sin 6x, ये क्या होगे आपके पास, इसको मानिए c, आड ये क्या होगे आपके पास D, कौन फर्मूला, दोनों तरफ sin है, पलस है, दोनों तरफ sin है, पलस है, तो कौन सा फर्मूला, इदर को आपहला आपके लिखेंगे, 2 sin c पलस है, इसका मतला, 10x, पलस कौन सा, 6x, आपन 2, आइन तो केतना, कौस, फिर इसी को माइनस करके लिख दो, ठीक है, अपन 2, आइन तो कॉस, 4x अपन 2, ये कटा कितना, एक टाइम में, इदर कितना, 2 टाइम में, तो फाइनली इदर कितना हो जागा, 2 sin 8x, आइन तो कॉस, 2x, यही अंसर हो जागा, ठीक है, सेकेंड नमबर, आपके पास, sin 7x, माइनस, sin 3x, sin 7x, और माइनस, sin 3x, कौन सा, बीच में त सेकेंड नमबर क्या कहता है, पहले 2 लिखिए, उसका अद कॉस, हो गया, अब दोनों एंगल को जोड़ दो, तो 7x, अब प्लस 3x, अपन 2, इंटू फिर क्या कहता है, sin लिखिए, बस, इतना ही, अब इसी को माइनस करके लिख दो, 7x और माइनस 3x, अपन 2, यहां कितना हो जाएगा, 2コs, यहां कितना हो जाएगा, 10x, अपन 2, इंटू साइल, इधर कितना हो जाएगा वा रő, 7 में से 3 गया, तो 4x, अपन 2, यह 2 टाइम में कथा, यह कितना हो जाएगा, 2コs, 5x, इंटू साइल, 2x, यही अंसर हो जाएगा, ठिक हैं, आते हैं, हम 1st हो गया, 2nd हो थर्ड नंबर में, थर्ड नंबर में हैं यहां cos 7x, cos 7x, अब पलस कौन सा इधर से, cos 5x, यहां दोनों तरफ cos है, बीच में पलस है, तो कौन सा, थर्ड नंबर फॉर्मूला, तो आ जाओ, क्या फॉर्मूला होता, 2 cos, cos है तो इसका मतलब, दोनों तरफ cos है होगा, तो पहले 2 उसका कितना, दोनों एंगल को जूर दीजिए, into, फिर से cos लिख रिए, और दोनों एंगल को माइनस कर दीजिए, ठीक है, यहां 2 लिखो, इधर हो जागा cos, इधर कितना हो, जागा 12x upon 2, इधर हो जागा cos कितना, इधर 2x upon 2, यह cancel out, यहां कितना 6 time में कट गया, इधर हो जा इधर से cos 2x और माइनस कितना, cos 4x, कौन सा फर्मूला अप्राएगा, फर्स सेकेंड, फर्ट, फर्ट, कौन सा फर्मूला, बोलो, यह cos c मेनस cos d ये वाला, cos c मेनस cos d का फर्मूला थोड़ा सा उल्टा है, नहीं, कि सर पहले माइनस 2 sin लिखेंगे, माइनस 2 लिखेंगे, उसक साइन, c पलस, तो 2x अब पलस 2, 4x बटा 2, n तू फिर से साइन, कितना, 2x और माइनस 4x और अपन 2, यहां माइनस 2 रहने दो अपने जगा, यहां हो जाएगा साइन, 4 दो कितना हो गया, 6, तो 6x अपन 2, इधर कितना हो जाएगा साइन, माइनस 2x अपन 2, यह कट गया, 3, य इधर कितना हो जाएगा, sin minus x, sin minus theta क्या होता है, minus sin theta, इसलिए minus बाहर आजाएगा, तो यह हो जाएगा, minus minus plus 2 sin 3x into कितना इधर से sin x, यही answer हो जाएगा, समझ में आएगा, formula कितना important है, और कैसे question बनता है न, चलो, चलो, 7 number question ने, इसमें 4 question दिया हुआ, इसको कहता है, solve करने के लिए 2, तो पहला हम इसका लिख लेते हैं, 2 sin 6x into cos 4x, यहाँ 2 लगा हुआ, x sin 1 cos कौन सा formula देखो, first number formula, तो क्या क्या करेंगे हम इसमें, sin a plus v, plus sin a minus v, मतलब, अगर sin पहले है, तो क्या होगा, दोनों तरफ sin होगा, तो आप यहाँ लिखे, sin, दोनों angle को, यह इसको और इसको add कर देजिए, 6x और plus 4x, plus sin, फिर इसी दोनों को minus कर देजिए, 6x minus 4x, यहाँ कितना हो जाएगा, sin 10x, अपला सिधर कितना हो जाएगा, sin 2x, यहीं answer हो जाएगा, भर यह, कितना इसी है, चलो, second number है, 2 cos 5x, कितना है, 2 cos 5x, into sin 3x, कौन सा formula, first, second, third, कौन सा, 2 cos, cos पहले हागा, sin बाद में, इसका मतलब सेम formula अपला होगा, लेकिन बीच में कहा होगा, minus, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, वह, sin 5x, plus 3x, यहाँ कितना लिखेंगे, sin 5x, और minus 3x, बस इसी को add करेंगे, इसको यहाँ subtract कर दिए, sin कितना 8x, और minus इधर sin कितना इधर 2x, यही answer हो जाएगा, आईए, third number है, क्या है third number, 2 cos 7x, 2 cos 7x, उसके बाद कितना है, cos 3x, यहाँ पर कौन सा, दोनों cos हो गया, तो इसका मतला कौन सा, यह वाला formula, इसका क्या formula होता है, cos a plus b, plus cos a minus b, तो यहाँ क्या करेंगे, हम cos, दोनों angle को add कीजिए, plus का sign दीजिए, और दोनों angle को subtract कर दीजिए, cos, इधर कितना हो जाएगा, 10x, अब प्लस इधर से cos कितना हो जाएगा, इधर से, 4x, यही answer हो जाएगा, ठीक है, आएगे, 4 number है, 2 sin at x, आएगे, कितना हो जाएगा, sin 2x, इधर को जाएगा, दोनों तरफ sign आगे, तोनों तरफ sign कौन सा, यह वाला formula, तो क्या होता है, इसमें cos a minus b, यहाँ पर क्या लिखेंगे, cos a minus b, तो a हो गया, a at x, और 2x क्या हो गया, b, यह हो गया, a, और यह क्या हो गया, पूरा का पूरा b, तो a at x, माइनस 2x और माइनस Cos a पलस b तो a8x और पलस कितना इदर 2x तो finally Cos कितना हो जाएगा इदर से 6x और माइनस Cos कितना हो जाएगा इदर से 10x यही एंसर हो जाएगा ठीक है ना चलो यहाँ तक समझ मैं आगे आप क्या किजिए जहां जितना भी फॉर्मूला है इस आपको एक बार चिपका दीजिए, ठीक है न, तो formula आपका बार-बार recall होते रहेगा, ठीक है न, इससे क्या जाएगा आपको कोश्ण मनाने में आसाई होगा, ठीक है न, चलो, thank you so much, मिलते हैं आगले class में